जय श्री श्याम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज फिर से मैं आपके सामने लेकर के आई हूँ नॉर्मल डिलीवरी के बारे में जानकारी। देखिए, नॉर्मल डिलीवरी के लिए मैंने आपको कई तरह की बातें बताई है, उनके साथ साथ आपको और किन बातों का ध्यान रखना है। देखिए, सबसे पहले तो आपको खान पान का बहुत ध्यान रखना है कि जब आपको नवा महीना लगे, आठवें महीने खाएंगे तो आठवें महीने से ही जो है आपको बिल्कुल पेट में जो है फिसलन पैदा हो जाएगी, इसलिए आठवें महीने पे रोका जाता है कि जो है ज़्यादा फिसलन पैदा ना हो, ताकि आठवें महीने में ही जो है डिलीवरी फिर हो जाती है, जो फिर अच्छा नहीं होता है। नवा महीना लगते ही जैसे ही आपको डॉक्टर से पता लगे कि ये तारीख से आपको नवा महीना लगा है, उसके एक दिन पहले से ही आपको ये शुरू कर देना है। क्या कि जैसे आपको दूध के अंदर घी जरूर डाल के पीना है, सुबह पी सकते हैं, शाम को पी सकते हैं। सुबह बेशक आप कर दे, लेकिन अगर आप दोनों टाइम दो दो चम्मच घी डाल के आपने पी लिया तो मैं आपसे कहती हूँ कि आपको नॉर्मल डिलीवरी से कोई रोक ही नहीं सकता। ऐसे बच्चा आपका हो जाएगा, आपको पता ही नहीं लगेगा, बिल्कुल दर्द नहीं होगा। जैसे मैंने आपको पहले भी कई चीजें बताई है, एक घी की बहुत ये है कि आपको घी नहीं खाना है, ऐसी टाइम पे आपको ये नहीं सोचना है कि घी नहीं खाना है, आपको ये बात मान लेनी चाहिए और घी जरूर खाना चाहिए। घी खाने से बच्चा जो है एकदम आसानी से हो जाता है और आप लोगों को पता ही लग, नहीं लगेगा, क्योंकि हमारे टाइम में हमने भी ऐसे ही खाया था और जो मिलते हैं उनको भी यही बातें बताते हैं तो उनके भी बड़ी आसानी से बच्चा हो जाता है और ज़्यादा जो है चीरा फाड़ी भी नहीं होती है, जो बाद में जो है ऑपरेशन भी होने की जो है नौबत नहीं आती है, ऐसा हो जाता है। साथ में जो है जो सेवैयाँ आती है, जो आजकल के बच्चे हैं बेचारे, उनको पता नहीं है, वो यूट्यूब पे देख लेते हैं या फिर फोन पे देखते हैं या फिर कुछ पढ़ सुन लेते हैं, पता नहीं वो क्या क्या खाते हैं, कैसे वो बेड रेस्ट करते हैं, उनको कुछ पता ही नहीं लगता है और फिर बाद में जो है ऑपरेशन वगैरह की नौबत आ जाती है। हम ऑपरेशन वगैरह की नौबत ना आए इसलिए हम ऐसा कुछ करते रहें, पुराने फार्मूले हम अपनाते रहें जिससे हमारे जो है बहुत अच्छे से डिलीवरी हो जाए, बच्चे बच्चा जो है अच्छा सा हो जाए, बच्चा और माँ दोनों स्वस्थ रहें, दिक्कत ही पैदा ना हो। आपने देखा होगा जब पहले की लेडीज घर में पोछा लगाती थी, मैंने आप लोगों का है कि आप पोछा लगा लें, एक कमरे में लगाए बैठ करके। अगर डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो कहेंगे आप ऐसे तरह की एक्सरसाइज करें, बात तो वही है दोस्तों। जब हम कुछ उस तरीके से करते हैं काम, उस तरीके से करने से आपका नीचे का पोर्शन जो है, जांघों का जो पोर्शन है, वो धीरे धीरे जो है सॉफ्ट हो जाता है और उसके बाद जो है आपका जो है बच्चेदानी का मुंह भी खुल जाता है और उसके बाद जाके आपको दिक्कत नहीं आती है। ये छोटी छोटी सी बातें देखने में तो ऐसे लगती है कि ये तो कोई बात थोड़ी ना है, क्योंकि मैं बगैर उसके बताती हूँ, आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से बताती हूँ जिससे जो है आगे दिक्कत ना हो। वैसे जो है डॉक्टर की सलाह भी आपको माननी चाहिए थोड़ी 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 जब लास्ट का नवा महीना आ जाए तो आपको ये चीज की भी बिल्कुल ध्यान रखनी है। खान पान का बहुत ध्यान रखना है, रूखा सूखा बिल्कुल भी नहीं खाना है, बिल्कुल आपको चिकनी चुपड़ी रोटी खानी है, सब्जी में घी डाल के खाना है, दूध में घी डाल के आपको पीना है रात को। अगर ये चीज आपको दूध में घी अच्छा नहीं लगता है, कई बच्चों को नहीं अच्छा लगता है, तो आप क्या करें, जो सेवैयां आती है ना, जिसे जोइया भी बोला जाता है, सेवैयां भी बोली जाती है, आप यहाँ देख लीजिएगा क्या बोलते हैं, जो मैदे की होती है, आटे की होती है, उसको आप बना करके उसकी खीर बना करके उसमें काफी सारा घी डाल करके आप खाएं। दोस्तों बच्चा ऐसे पैदा हो जाएगा, आपको आपको पता ही नहीं लगेगा, बिल्कुल दर्द नहीं होगा, आपका बच्चा बिल्कुल अच्छे से आ जाएगा, अच्छे से आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। ये मैं आपको तजुर्बे वाली बातें बता रही हूँ क्योंकि आप मेरे चैनल से जुड़े हैं, तो मैं चाहती हूँ कि जितने भी बच्चियां मेरे से चैनल से जुड़े हैं, जो या जो जि, जिनके घर में ये बच्चे की होने वाली और आप ये देख रहे हैं, तो मैं ये चाहती हूँ कि मैं आपको अच्छी सलाह दूं और जो जच्चा बच्चा अच्छे से वो घर आए होके नॉर्मल डिलीवरी के बाद, और आपको जो डॉक्टर कहते हैं तो फिर आप उसी हिसाब से भी थोड़ा सा चलें। साथ में अगर डॉक्टर आपको कहते हैं आपको दर्द नहीं शुरू होता है और, और डॉक्टर आपको कह रहे हैं कि आपको ऐसे करना है, तो वो चीज भी आपको मान लेनी चाहिए क्योंकि डॉक्टर सही सलाह देता है। लेकिन जब आप अपनी सही तरीके से रखेंगे ना बॉडी को, तो आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी कि आपको कुछ ऐसा करना है। जब आप हर काम, जैसे मैंने आपको पहले महीने से लेके नौ महीने तक सारी बातें बताई है, और भी कोई बातें होगी आप लोग जैसे जैसे पूछते जाएंगे मैं आपको वैसे ही आपको जो है बताती रहूंगी। ये बातें होती है, आप लोगों को पूछते हैं कि बादाम खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। देखिए जब नवा महीना लगता है तब तो आप बादाम को काट करके खीर में या फिर किसी चीज में भी डाल के खा सकते हैं, लेकिन उससे पहले मत खाना। क्यों नहीं खाते हैं बादाम को उससे पहले? देखिए बादाम वो जो है बहुत गर्म तासीर का होता है और जब वो खा लेते हैं तो आपको फिर जो है गर्मी, पेट में गर्मी बढ़ जाएगी और फिर बच्चा जो है वक्त से पहले जो है होने की संभावना हो जाती है। इसीलिए बादाम को जो है कच्चे नहीं खाने देते हैं, बाद में खाने देते हैं, डिलीवरी के बाद खाने को देते हैं। जब होने वाला बच्चा होता है, नवा महीना लगता है, तब खाने को देते हैं, लेकिन उससे पहले नहीं खाइएगा, ठीक है। इस चीज की थोड़ी सी जानकारी होती है। पहले क्या था, बड़े बुजुर्ग साथ में हुआ करती थी, दादी माएँ साथ में हुआ करती थी, वो बता देती थी। आजकल की तो माओ को ही नहीं पता तो वो क्या बताएं, कई माओ सानी होती है तो वो बता देती हैं, जिन्हें नहीं पता तो वो फिर यूट्यूब का ही सहारा लेती हैं। कई जगह तो आपको अच्छी बातें बता दी जाती है, कहीं पर आपको समझ में ही नहीं आता कि क्या करना है क्या खाना है, आप फिर उसी हिसाब से चलने लग जाते हैं। ये कुछ बातें होती है जो हमारे घरेलू बातें होती है, इन चीजों पर हम कहीं और बाहर से नहीं ला सकते। घरेलू बातें घरेलू में ही, घर में ही मिलेगी। जो रेगुलर आप खाना खा रहे हैं, जो रेगुलर आप घर में काम हो रहा है, उसको किस तरीके से करना चाहिए, बैठ करके करना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया कि आप बैठ करके थोड़े से चाहे दो ही कपड़े आप धो ले, उसे धोने से बच्चे को आपको प्रेशर पड़ेगा और वो नीचे की तरफ आता जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा फिर कि कैसे हो गया। पहले आपने देखा होगा बैठ करके बर्तन साफ करती थी, बैठ करके कपड़ा साफ कर धोते थे, तो उससे क्या है पोछा लगाती थी बैठ करके। आजकल की डॉक्टर वगैरह उसी को आपको एक्सरसाइज करके बता देता, आप ऐसे ऐसे करके एक्सरसाइज करें। देखिए दोस्तों, एक्सरसाइज करने में तो फिर भी आपको थोड़ा सा कुछ दिक्कत आएगी कि अभी करें, ऐसे करें, उठे। जब आप कपड़े थोड़ा थोड़ा सा बैठ करके पोछा, ये आपको सुबह सुबह पसीना भी देगा, तो फिर इससे क्या होगा, पसीना देगा, साथ में आप थोड़ा सा झुकेंगे तो आपका बच्चा भी थोड़ा नीचे की ओर रहेगा, ऊपर नहीं रहेगा, उसको भी हलचल करने में थोड़ी सी जो है तो वो मिलेगी, आपको ऑक्सीजन ज्यादा जाएगा, आप पानी ज्यादा पिएंगे जब आप काम करेंगे। अब एक्सरसाइज से आप आठ दस बार ऐसे उठ बैठ गए तो उसमें तो कुछ ऐसा नहीं होगा ना। आप सोच के देखें, जब छोटे मोटे काम करेंगे तो ऐसे कोई दिक्कत नहीं आती कि आपको छोटे मोटे काम करने से ही कुछ दिक्कतें आ जाएगी, बल्कि जब आप बेड रेस्ट करती हैं तब दिक्कत आती है। हाँ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है और डॉक्टर ने कह दिया है कि बिल्कुल आपका बच्चा नीचे है और बिल्कुल आप ऊपर पैर करके सोए, उसकी तो बात अलग ही है। जब आपको बिल्कुल नॉर्मल है आप और आपको अच्छे से आपको सारा शरीर चल रहा है तो आपको इस तरह से करना चाहिए। जब आप इस तरह से करेंगे तो कुछ मर्जी खाएं, कुछ मर्जी पिएं, आपको कुछ भी दिक्कत नहीं आई, क्योंकि आप पानी पूरा ले रही हैं, ऑक्सीजन पूरा ले रही हैं, एक्सरसाइज पूरी हो रही है आपके काम के साथ साथ, कुछ भी नहीं है। आप पहले देखिए, जब हमारे टाइम में तो जो है बैठ करके झाड़ू निकालते थे, बैठ करके पोछा लगाते थे, बैठ कर ही कपड़ा धोआ करते थे, बैठ कर ही हम बर्तन मांजते थे। अब तो सब काम खड़े खड़े ही है, किचन में ही बर्तन साफ करते हैं, किचन में ही जो वॉशिंग में भी खड़े खड़े ही साफ हो जाते हैं कपड़े, और किसी चीज की जरूरत ही नहीं है। मॉप से पोछा लगा लेते हैं, अगर काम वाली भी नहीं आई तो मॉप से पोछा लगा लिया, तो वो काम तो कम हो गया ना। फिर वो बच्चा फिर उसको कहीं पर वो नहीं मिलती कि वो नीचे कहीं हो जाए। कहीं आप कितनी एक्सरसाइज करेंगे, कितना आप एक घंटा घूमेंगे, आप पैड़ी चढ़ लीजिए दो तीन बार, हो गया आपका एक्सरसाइज एक घंटा के जितनी बराबर। आप देखें इन कामों से कितनी हो जाती है, और इन कामों से करेंगे तो आप बोरियत भी नहीं होगी और आपको जो है पानी की प्यास ज्यादा लगेगी, ऑक्सीजन ज्यादा जाएगा, आपको आराम से आपका बच्चा नीचे धीरे धीरे आपका बच्चा भी नीचे सेट हो जाएगा, बच्चे की हलचल भी अच्छी होती रहेगी और आप खुराक भी ज्यादा खाएंगे, क्योंकि जब आप काम करेंगे ना तो आपको भूख भी ज्यादा लगेगी। आप खुद सोच के देखें, जब आप काम काम करते रहेंगे, कभी आपने जूस निकाला, कभी आपने फ्रूट खाए, कभी आपने कुछ सलाद खाई, कभी आपने रोटी पका कर खाई, तो इन चीजों में ही आपका टाइम भी निकल जाएगा और आप खा भी लेंगी और आपको कुछ ज्यादा महसूस भी नहीं होगा कि क्या करना चाहिए। वैसे तो कई बातें होती है कि हमें आगे देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए, पीछे देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए, ये एक अलग बात है, क्योंकि ये घरेलू बातें होती है। इन बातों को ज़्यादा डीपली शेयर करूँगी मैं आपसे किसी दिन कि इससे क्या होता है, बच्चे का सिर भारी क्यों हो जाता है। कई माओ का आपने देखा होगा बच्चे का सिर भारी होता है, बाकी शरीर पतला पतला होता है। ये बातें भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। पसंद आई तो प्लीज एक लाइक जरूर दीजिएगा और इसे ज्यादा से ज्यादा अपनों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि मेरा हौसला बढ़े। जब आप लोग कमेंट्स करते हैं तो मेरा हौसला बढ़ता है और आप लोग के लिए मैं अच्छी अच्छी जानकारी लेकर के आती हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपके बहुत काम आएगी और आपको पसंद भी आई होगी और आप लोगों के जो है, जो नई माएँ बनने वाली है वो अच्छे से अपने जो है आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो, यही मैं कहती हूँ। और आप लोग अच्छे से अपने घर आइए और मुझे कमेंट्स करके बताइएगा आपको कैसी लगी वीडियो।